Welcome back my YouTube channel. Guys, आज के इस video में मैं आपको बताने वाला हूं कि आप किस प्रकार से फेसबुक पेज क्रिएट कर सकते हैं। गाइस, फेसबुक पेज कई क्षेत्रों में क्रिएट कर सकते हैं, जैसे हेल्थ से रिलेटेड हो गया, आप स्पोर्ट्स से रिलेटेड, इंटरटेनमेंट से रिलेटेड, या फिर कोई बिजनेस हो गया, आपको बिज़नेस को भी आप बढ़ा सकते हैं गाइस। और अगर आपका यूट्यूब चैनल है तो आप यूट्यूब चैनल है तो आपको फेसबुक पेज क्रिएट करना बहुत ज़रूरी हो जाता है, क्योंकि जो यूट्यूब की ऑडियंस है तो वो आपके साथ ऑलरेडी कनेक्ट है और साथ ही आपका फेसबुक में भी जो ऑडियंस होती हैं उस वो भी आपसे कनेक्ट हो जाएंगी, तो आपका बिजनेस हो जाएगा, वो ग्रोथ और बढ़ जाएगा, डबल हो जाएगा। इस आप किसी भी क्षेत्र या फील्ड से हों तो आप फेसबुक पेज क्रिएट कर सकते हैं और साथ ही ऑडियंस से डायरेक्टली कनेक्ट भी कर सकते हैं और अपने बिजनेस को और ज़्यादा बड़ा या फिर ग्रोथ कर सकते हैं। ठीक है, तो सबसे पहले आप लोगों को फेसबुक पेज क्रिएट करने के लिए आपके पास फेसबुक अकाउंट तो होना ही चाहिए। तो मैं अपना फेसबुक जो है ओपन कर लेता हूँ सबसे पहले, और बिना फेसबुक अकाउंट के तो फेसबुक पेज क्रिएट होगा ही नहीं। अब देखिए, मैं यहाँ पे फेसबुक जो है मेरा ओपन हो चुका है। इसके बाद आपको यहाँ पे सबसे ऊपर यहाँ पे राइट क्लिक पे तीन डॉट मिल रहे होंगे, तो यहाँ पे आपको सिंपली क्लिक कर लेना है। अब देख रहे होंगे गाइस, यहाँ पे लिख के आ रहा है कि यहाँ पे आपका आ, सारी चीज़ें ऑप्शंस हैं। इसमें एक ऑप्शन मिल जाता है पेज का, तो आपको यहाँ पे पेज के ऑप्शन पे क्लिक कर लेना है। अब देखिए यहाँ पे लिख के आ रहा है क्रिएट पेज, तो आपको यही वाले नीले वाले ऑप्शन पे क्लिक कर देना है, क्रिएट ए पेज, और यहाँ पे देख गेट स्टार्टेड, तो यहाँ पे आपको स्टार्ट कर देना है। अब यहाँ पे आपसे पूछ रहा है कि आपका जो पेज का नाम होगा वो क्या होगा। अगर आपका यूट्यूब चैनल है तो उसी नाम पे रख लीजिए, अगर आपका कोई शॉप है, क्लिनिक है तो उस नाम से लिख लीजिए, मतलब जिस क्षेत्र में आप बना रहे हैं और आप उसी का नाम रख लीजिए। ठीक है, तो मान लीजिए मैं एग्जाम्पल के रूप में अपने चैनल के जैसा मेरा ये चैनल है उसी के नाम पे लिख देता हूँ। ठीक है, तो ये यहाँ पे मैंने नाम लिख लिया। अब इसे मैं यहाँ पे डन कर नेक्स्ट कर दूँगा। ठीक है, बहुत इजी है, कुछ भी नहीं करना पड़ता। फिर यहाँ पे पूछ रहा है what a create best description page that that you want to create. तो मतलब आपका जो फेसबुक पेज है वो किस फील्ड में होगा। मान लीजिए आपका कोई gaming गेम खेल रहे हैं, हेल्थ से रिलेटेड है आपका कुछ है, या फिर स्पोर्ट इंटरटेनमेंट कर रहे हैं, या फिर आप किसी भी फील्ड में हो तो आप यहाँ पे क्रिएट कर सकते हैं। Add a category, add a category पे चूज़ करके, जैसे आप ब्लॉगर हैं तो यहाँ पे कुछ ऑप्शंस भी आपको खुद फेसबुक पेज यहाँ पे क्रिएट करता है। नो बिजनेस, यहाँ पे कई सारे ऑप्शन, तो आप यहाँ पे सर्च भी कर सकते हैं। मान लीजिए मैं एग्जांपल के थ्रू पे मैं यहाँ पे क्रिएट नहीं कर रहा, gaming कर लेता हूँ। तो ये gaming किया, सर्च किया, सर्च करने के बाद देखते हैं, देख सकते हैं यहाँ पे आ गया gaming वीडियो क्रिएटर। यहाँ पे मैंने क्लिक कर दिया इसे, तो ये देख सकते हैं ऐड हो गया। और भी ऐड करना हो तो ऐड क्रिएटर पे ऐड करके आप कुछ भी लिख सकते हैं, जैसे कि मान लीजिए हेल्थ से लिख देता हूँ मैं, हेल्थ किया, हेल्थ से मैं यहाँ पे सर्च किया, हेल्थ एंड ब्यूटी का ऑप्शन आ गया। तो इस प्रकार से कई सारे ऐड कर सकते हैं। मैंने आपको एग्जांपल के रूप में दिखाने के लिए ये किया, ठीक है। अब इसके बाद नेक्स्ट कर दीजिएगा, आपकी ये कैटेगरी चूज़ हो गई। इसके बाद ये नेक्स्ट हो जाए। इसके बाद यहाँ पे लिखा हुआ है do you have a website for Marvel Shubh, मतलब मेरे चैनल का नाम लिख के आ गया जो मैंने स्टार्टिंग पे लिखा था। इसके बाद अगर आपके पास वेबसाइट हो, मतलब यूट्यूब की वेबसाइट होगी, अगर आपका कोई वेबसाइट ब्लॉगर होंगे तो ब्लॉगर की वेबसाइट हो, एक्स्ट्रा कोई आपका कोई बिजनेस हो या कुछ भी हो तो यहाँ पे ऐड कर सकते हैं, वरना था स्किप भी कर सकते हैं। तो फिलहाल मैं यहाँ पे मेरे पास अभी कुछ अवेलेबल नहीं है तो मैं यहाँ पे नहीं डालता, आपके पास हो तो डाल दीजिए, यहाँ पे कोई दिक्कत नहीं है। फिर इसके बाद यहाँ पे नेक्स्ट का ऑप्शन आता है, नेक्स्ट पे क्लिक करके आप यहाँ पे देख सकते हैं, यहाँ पे लिखा हुआ है add image to this page. तो मतलब एकदम फेसबुक जैसे पेज हो, ओपन होता है, अकाउंट होता है, जिसमें आपकी प्रोफाइल होती है, पीछे बैकग्राउंड पिक्स होती है जिसे आप कवर भी बोल सकते हैं, तो वो उस तरह same to same Facebook page भी होता है गाइस। तो यहाँ पे आप दोनों चीज़ कर सकते हैं, ठीक है। तो ये यहाँ पे मैं डन कर देता हूँ। आप यहाँ पे ऐड करना चाहें तो यहाँ से डायरेक्टली कर सकते हैं। एग्जाम्पल के रूप में मैं आपको दिखाना चाहूँ तो दिखा देता हूँ। एक काम करता हूँ, यहाँ पे Marvel Shubh की जगह मैं यहाँ पे क्लिक करता हूँ और यहाँ पे अपलोड ए फ़ोटो पे क्लिक करके और जो भी मेरी फ़ोटोज़ होंगी, मतलब चैनल से रिलेटेड जो भी आपका होगा, आप अपना चूज़ कर लीजिएगा। तो मैं यहाँ पे कोई सा भी एक चूज़ कर लेता हूँ। मान लीजिए मैं gaming कर रहा हूँ तो एक ऐसी पिक पड़ी है मेरे पास, तो उसको मैं अपलोड कर देता हूँ आपको दिखाने के लिए मात्र। तो ये प्रोसेसिंग हो रही है, थोड़ा सा ये डाउनलोड हो जाए तो गाइस देख सकते हैं ये हो गया। अब इसमें आप बैक भी लगाना चाहते हैं तो बैक का भी आप कर सकते हैं, अपलोड ए फ़ोटो पे क्लिक करके, या फिर आपको यदि ना हो तो आप चूज़ कर लीजिएगा। ये मेरे पास एक पुरानी फ़ोटो पड़ी थी तो इसे मैं अपलोड कर देता हूँ और ये प्रोसेसिंग हो जाएगी तो आपको मैं दिखाऊंगा। देखिए कुछ इस प्रकार का इसका कवर दिखता है, देख सकते हैं पीछे का कवर मैंने चूज़ कर लिया और सामने का जो हमारी जो प्रोफाइल होती है एकदम सेम टू सेम आपका फेसबुक पेज भी इसी तरह क्रिएट होता है। फिर इसके बाद आपको डन कर लेना है, बस हो गया आपका फेसबुक के पेज क्रिएट। अब आपको देखिए यहाँ पे कॉन्टैक्ट ए अकाउंट, तो आप यहाँ पे आप अपने जैसे आपका कोई मान लीजिए शॉप है, दुकान है, तो आप अपने प्रोडक्ट को सेल करेंगे तो आपको कस्टमर डायरेक्टली कांटेक्ट में आए तो उसके लिए आप अपना फेसबुक अकाउंट भी यहाँ पे ऐड कर सकते हैं गाइस, ठीक है। अब बात आती है कि आपको यहाँ पे अपना मोबाइल नंबर ऐड करना है, मतलब आपसे डायरेक्टली कोई कांटेक्ट करना चाहे, किसी भी फील्ड में हो, मैं न किसी भी एक पर नहीं बात कर रहा हूँ, डायरेक्टली कांटेक्ट करना चाहे तो आप यहाँ पे एक नंबर भी डाल सकते हैं, व्हाट्सअप नंबर देख सकते हैं। जैसे कि मेरा कुछ नंबर लिख के आ रहा है तो इसे मैं हटा देता हूँ और ये यहाँ पे सेंड एक कोड मतलब वेरीफाई होने हो जाएगा, तो ये मैं फ़िलहाल नहीं कर रहा हूँ। इनवाइट ए फ्रेंड मतलब अपने फ्रेंड को इनवाइट करना चाहते हैं तो इनवाइट भी कर सकते हैं। बाकी चीज़ें यहाँ पे, सारी चीज़ें यहाँ पे शो हो रही हैं, ठीक है। अब आते हैं एडिटिंग पेज। अब अपने पेज का जो हर चीज़ यहाँ पे आप एडिट कर सकते हैं, सारी चीज़ें यहाँ पे देख सक कर, कर सकते हैं। तो मैं स्टार्टिंग से आपको बताते जा रहा हूँ, भरूंगा तो वीडियो काफ़ी ज़्यादा लंबी हो जाएगी। देखिए वेबसाइट मैंने आपको बता दिया था, अगर आपकी वेबसाइट हो तो वेबसाइट भी आप यहाँ पे चूज़ कर सकते हैं, ठीक है। डिस्क्रिप्शन, डिस्क्रिप्शन में आप ये बता सकते हैं कि आपका ये जो पेज है किस क्षेत्र में है, हेल्थ से रिलेटेड के बारे में क्या प्रोडक्ट आप सेल करेंगे, या फिर आप यूट्यूबर पे gaming खेलते हैं या ब्लॉगिंग करते हैं, क्या चीज़ें आप बताएंगे, सारी चीज़ें आप डिस्क्रिप्शन पे लिख सकते हैं। जैसे आप यूट्यूब पे करते हैं वैसे ही होता है यहाँ पे भी। फिर इसके बाद अपना कॉन्टैक्ट नंबर दे सकते हैं, ठीक है, जिसके बारे में मैंने आपको बता दिया। जीमेल एड्रेस, यहाँ पे लोकेशन भी डाल सकते हैं अगर आपकी शॉप है, इसे स्किप भी कर सकते हैं, कोई कॉन्टैक्ट वगैरह यदि आपको नहीं डालना है तो नहीं डाल सकते हैं, ठीक है। लोकेशन वगैरह यहाँ पे टाउन, सिटी, पोस्ट कोड, ये सारी चीज़ें आप यहाँ पे फिल कर सकते हैं, जिससे आपकी यदि शॉप हो या क्लिनिक हो तो वहाँ पे कस्टमर डायरेक्टली आपके पास पहुँच सके, ठीक है। तो ये सारी चीज़ें आप भर सकते हैं। हॉवर मतलब आपका जो शॉप है या क्लिनिक है कब से कब तक खुलेगा, या फिर इसे छोड़ भी सकते हैं। और यहाँ पे प्राइस है, रेंज लिखा हुआ है तो इसे तो छोड़ ही दीजिए। फिर इसके बाद यहाँ पे सेव ए चेंज पे क्लिक करके आप इसे ईजिली सेव एंड चेंज कर सकते हैं। ये सारी चीज़ें हैं, ये आप फिल कर लीजिएगा अपने हिसाब से। आपको मेरे को बताने का यही मतलब था कि आप किस प्रकार से फेसबुक पेज क्रिएट कर सकते हैं। तो फेसबुक पेज आपका क्रिएट हो चुका है और आशा करता हूँ आपको वीडियो अच्छी लगी होगी। वीडियो अच्छी लगी हो तो प्लीज़ लाइक कीजिएगा। चैनल पे पहली बार आए हैं तो चैनल को भी सब्सक्राइब कर लीजिएगा। और कोई भी प्रॉब्लम हो, आपका कोई सुझाव हो तो मुझे ज़रूर बताइएगा, मैं उस वीडियो को नेक्स्ट वीडियो में ज़रूर फॉलो करूँगा। आज के लिए बस इतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो के लिए। धन्यवाद।